हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चनल में आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत है और कैसे हो आप सब आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छे हूँ तो ये देखिए ये साशुराल में मेरा दूसरा दिन है तो ये मैं मेहंदी लगवा रही थी तो छट का ब्रत करना था तो मेहंदी लड़की है हमारे यहां लगाती है तो उसी को मैंने बुलाया था और ये देखिए महंदी लगवा लिया मैंने दोनों हाथों में कैसी लग रही है बताए हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग और आप सभी को हैपी छट पुजा तो मैं अभी स सभी को चट पुजा की हरदिक सुब कामनाएं और चट माता आप सभी की मनुकामनाएं पूरन करें तो बस मैं मेरा तो फास्ट है तो मैं अभी सुराल में हूँ जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं गाव आई हूई हूँ तो यहां पे किस तरीके से चट पुज होता है मैं आप सभी को दिखाऊंगी और आप सभी के साथ सेयर करूंगी तो अभी करती प्रशाद बनाने तो आई आप लोग भी देखिए कि हमारे यहां कैसे प्रशाद बनता है तो यह देखिए फ्रेंट्स यहां पर हम लोग प्रशाद बना रहे थे जो में प्रशाद ह होता है वो मेरी शासुमा ने पहले ही बना लिया था वह आम के लकड़ी पर बनाया जाता है और यह जैसे कि अगल बगल या फिर सभी को जो प्रशाद बाठते हैं उसके साथ तो यह रिफाइन तिल में बन रहा था तो बस मैं यह इसे बना रही थी और यह देखे यह जो सामन रहना इन ही की साधी है यही मेरे सबसे छोटे वाले देवर हैं मेरे हजबेंट पांच भाई हैं और मैं ही सबसे बड़ी हूं और यह मेरे छोटा वाले देवर थे तो यह देखिए हम लोग निकल रहे हैं घर से जादे दूर नहीं है तो हम लोग पैदल ही जाएंगे तो मै तो इस वज़े से उनको आना ही था तो इसलिए यही से वो पहला चट कर रहे हैं और यह देखिया हमारे यहां चट गाट का यह नजारा कितना अच्छा लग रहा है ये साम के टाइम का है और ये पहला अर्ग जग दिया जाता है साम का वह उस टाइम का है ये तो बस हम लोग वही पूजा कर रहे थे मैं जितना कोशिस की हूँ आप लोगों को दिखा सकती हूँ उतना मैंने किया है और हाँ वीडियो को स्किप मत करिएगा वीडियो साहे थोड़ी लंबी हो जाए क्योंकि मैंने दोनो टाइम का ही एट कर दिया था मैंने दो बार में नहीं बनाया साम का और सुबा का मैंने दोनो एक साथ ही कर दिया है वीडियो कि क्योंकि आप लोग समझ सकते हो टाइम की कमी है ससुराल में आई हूँ परिवार में हूँ तो सब कुछ मैनेज करना पड़ता है उसमें सब समय भी निकालना पड़ता है तो उस हिसाब से और अभी तो बहुत ही घर में भीन भार है सभी जुटे हुए हैं तो और अभी और भी लोग आने वाले हैं साथी में तो और भी जादे हो जाएगा तो ये तो फिलाल पूजा थी तो ये देखिए हम लोग छट पूजा कर रहा थे और आप लोगों कहां कैसे होता है आप लोग बताइएगा जरूर लगबख सभी कहां ऐसे ही करते हैं थोड़े बिहार में थोड़ा अलग होता है जैसे कि खरना होता है तो हम लोग कहां खरना नहीं होता है होता है, बोल के हम लोग भी वैसे नहीं करते हैं, और ये जो लाइन से जितने लोग खड़े, ये सभी मेरे फैमली मंबर ही हैं, जैसे मेरे चाचा-ससुर की बहु, उनकी बहु की बहु, मतलब सारे फैमली हैं, और सबसे मैं मिलवाँगी कभी फूर्शत में, क्योंकि सभी ल तो ये मेरी मजली वाले देवरानी है तो उसके जुड़वा बच्चे हुए थे तो बस वही कोसी हम लोग भर रहे थे जैसे कि एक लड़का था एक लड़की तो लड़की का भरा जाता है और जो एक और था वो मेरी ननत का था तो उनका भी बाबू हुआ था तो उन्होंने बहवा दिया जाता है गंगजी में और उसके बाद यहां पर सुबह के टाइम मेरी सासुमा हम लोगों को सिंदूर लगा रहे हैं तो मुझे ऐसे सिंदूर लगाना बहुत ही अच्छा लगता है नाक से लगाके और यह उपर तक क्योंकि ऐसा तो हम लोग रोज नहीं करते ह हैं कोई तीस्ते वहार या फिर छट में ही करते हैं बहुत ही अच्छा लगता है मुझे तो बहुत अच्छा लगता है सिंदूर लगाना और मैं जल्दी से हटाती भी नहीं हूं यह जब तक रहता है मैं रखती हूं और आप लोग को कैसा लगा मेरा वीडियो बताईएगा जरूर तो अगर वीडियो पसंद है तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा बहुत मेहनत करके एक वीडियो बनता है और हां मैं आप लोगों को बता दू कि यह जो भी जितना भी वीडियो शोट होता है मेरी बेटी कर लेती है और एडिट वगारा भी मतलब वही करती है जारे बहुत ही सपोर्ट करती है मेरे साथ मेरा मतलब बहुत ही ज़्यादा है और यह देखे यही है वो छोटो-छोटो जुलगा बच्चे मेरे बीचवाले देवर की और यह सुबह के टाइम जो अर्ग होता है तो मेरे घरवाले जो थे वो सब दे दिये थे और यह कोई और भी के होंगे तो जैसे की होता है बहुत लोग होते हैं कि जादे लोगों को देते हैं तो देना चाहिए क्योंकि अच्छा माना जाता है और यह देखे यहां पर किसी ने जैसे होता है कोई मानसिक करते हैं मनत मांगते हैं कि हम मतलब छटगाट पे नाच करवाएंगे तो बस यह वही था तो वही हम लोग सुबा के टाइम देख रहे थे और यह देखिए सब कैसे डांस कर रहे थी अच्छा लगता है देखकर यह सब तो यह सब हम लोग को गाउं में ही देखने को मिलेगा कहां सहर में यह सब होता है और यह देखिए हमारे गाउं की खेत कालियान हुआ था अब मतलब धान कट रने का सिजन है तो कहीं कहीं कट गया थे हमारे खेत के धान तो सारे कट गया है और कहीं कहीं बाकी है तो बस यह हम लोग रास्ते में जा रहेए थे और यह मेरी बेट Czech deals फोड़ा सा एक कर लिया था और हम लोग घर पर आ गया है तो चट तो अच्छे से ही बीद गया और आप लोग यह जो ब्लॉग ने जाएगा साया देख दूदिन लेट हो जाए तो आप लोग पूरा देखिए गजरूर और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा कमे रही थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूँ आप लोग को अच्छी लगेगी